हालो फ्रेंज जास्ट कुकिंग चैनल में आप सभी के स्वागत है हाँ आज मैं हिंदी में ब्लॉग कर रही हूं क्यूंकि मेरा कुछ दोस्त ने मुझे रिक्वेस्ट किया हिंदी में ब्लॉग करने का इसलिए मैं एक उसिस कर रही हूं अगर कुछ भूल हो जाए तो ओती अच्छा प्लेस ऑ हो है हमारा पंजाब रोपर की केपसी रेस्टोरेंट में तो चलिए मेरे साल केपसी रेस्टोरेंट साथ रहेंगा एंद तर है तो चलिए है तो दोस्तों देख सकते हो इधर चिकन बन रहा है वह संदे को मन नहीं बढ़ता है तो संडे चिकेन बनाया, राइस पहले सी बना हुआ था, चिकेन राइस और सालट लांच में खा लिया और संडे था, हजबेन साथ में है, घर में सभी बच्चे है, तो हम थोड़ा घुमने निकल गया अब इस साम को साड़े चार बाजे है, हम लोग निकल परी घुमने के लिए मेरा हिंदी इतना अच्छा नहीं है, दोस्तों आप लोग थोड़ा अरजस्ट करके देख लिजिएगा तो थोड़ा इधर उधर घुमा फिरा, फिर बहुत भूप भी लग गया था, तो हम सभी डिसाइट किया कि डिनार करके घर में जाए और इन लोगों का चिकेन इतना पसंद है, मेरा बच्चे और हजबेन को, कि ए लोग बिलकुल चिकेन लवर है और ओ, केफ्सी होगा, तो उसका बात ही कुछ और है, तो हम लोग रोपर में केफ्सी जो रेस्टूडेंट है, उधर आ गया हम आ गया देखो, यह हमारी काई है, और यह हमारी पार्डी हो रही है आके चिकेन पॉपकॉर्ण ओरर किया था केपसी में आओ और चिकेन पॉपकॉर्ण नहीं खाओ यह तो नहीं हो सकता ना तो हम लोग बहुत मज़े करके गरमा गरम चिकेन पॉपकॉर्ण एंजोई किया तो दोस्तों आप सभी को पता है कि चिकन पॉपकॉर्ण इस वान अप दे बेस्ट आइटेम ऑफ केफ सी और यह रोपर का जो केफ सी रेस्टूरेंट है यह बहुती क्लीन है बहुती बरिया है जो आपको बैठ के खाने में बाते करने में एक सैटिसेक्शन होता है इसके पहले भी हम इधर आ चुके हैं लेकिन कभी इसी तरह वीडियो नहीं बनाया तो शोचा कि मेरा दोस्तों की साथ भी कुछ शेयर किया जाए प्रक्राइब लीए जिंगर चीजी बंडल और या था यह भतन करनी का बात भी आ गया शाब लोग बहुत ही एंजाय करके खा रहा था हमको भी बहुत ही अच्छा लगा आपके शाद शेयर करने में फिर आ गया हमारा डिनर आप देख सकते हो जिंगर और चीजी जिंगर और आदिया चिकन पाकेट्स और यह जिंगर जो है वह भी बहुत ही स्पेशल है केपसी का यह आइटेम भी बहुत ही अच्छा लगता है बहुत ही स्पेशल है और यह जो डिप्स है डिप्स तो बहुत ही अलग तरह का होता है और यह जो बकेट में एकदम सॉ बहुत मज़े करके खाया और डिनार कम्प्लिट किया फिर डिनार करके हम लोग आग या बाहर तो अप लोग देख शक्ते हो कितना बारा एरिया है इधर और सारे रेस्टूरेंट है लेकिं केप सी है इन लोगों का फर्स चॉइस हो गया हमारा डिनार तो डिनार हो गया हम लोग अभी चल रहा है घर के ओर और और जाते हुए इधर एक गुरुद द्वारा पड़ता है देखिए ये गुरुद द्वारा हमारा गुरुद के शाम नहीं है तो दोस्तो आशा करती हूँ मेरा वीडियो आपको पसंद आए मुझे रिक्विस्ट किया था कि हिंदी में ब्लॉग करने का तो हमें एक कोसिस किया अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक कर दिजीगा और कमेंट करके बताईएगा कि एक ब्लॉग आपको कैसा लगा और मिलते हूँ और एक न्यू ब्लॉग में तब तक के लिए बाई